वक्त वो खास होता है जब आपके साथ साथी और जगह खास हो, और इस वक्त अगर Kapil Dev हमारे साथ हो, बात भारत की World Cup जीत की हो और लॉर्ड्स मैदान पर, तो फिर इससे बड़ी बात नहीं हो सकती। एक तरह से ये आज तक का EXCLUSIVE है कि कप्तान साहब वापस आए हैं उसी मैदान पर, कप लेने नहीं कप लेकर आए हैं। लेकिन आज भी 25 साल, अ, कपिल जी गुजर गए होंगे, हर रोज हर रात आप उस शाम को जीते होंगे।
जी, बहुत सही है। ऐसा तो नहीं कि हम हमेशा याद रखते हैं, लेकिन जब भी World Cup की चर्चा होती है तो लॉर्ड्स का नाम आता है। और इस ग्राउंड में बहुत खूबसूरत यादें हैं, हमारी हैं, तमाम हिंदुस्तान की इसमें यादें हैं। और ये एक ऐसा ग्राउंड है जहाँ से cricket शुरू हुई, या कह सकते हैं कि क्रिकेटिंग वर्ल्ड में इसको मक्का बोलते हैं। और सब बहुत खुश होते हैं कि इधर आकर अगर परफॉर्मेंस हो किसी की। यहाँ कह सकते हैं कि मैं आपको दिखा सकता हूँ, वो बालकनी है जहाँ पर इंडियन टीम या टूरिस्ट ऑलवेज रहते हैं। हमारे को ये मिला था, वेस्ट इंडीज़ को उस कॉर्नर का मिला था। <clears throat> इस ग्राउंड की बड़ी अजीब खासियत है, अगर देखा जाए इस कॉर्नर से अगर आप कैमरा उधर घुमाएँ तो देखिए उस कॉर्नर तक साढ़े आठ फीट का अंतर है, स्लोप है।
स्लोप।
और इस पिच पर ही यहाँ से बॉल करते हुए राइट साइड पर डाउन द स्लोप जिसको कहते हैं, बलविंदर सिंह ने जो बॉल की वो आज तक हम याद रखते हैं कि वो अपना हिल कैसे मूव हो गई, क्योंकि नॉर्मली सारे आउट स्विंगर बॉलर इधर से करते हैं, बॉल नीचे जाती है, या उधर से भी करते हैं, चेंज करते रहते हैं। और बलविंदर सिंह संधू ने इधर से इन स्विंग कराई तो बहुत बड़ी बात थी। <clears throat> ये, ये ग्राउंड की खासियत है कि इन्होंने अपनी ग्राउंड का बहुत अच्छी तरह ध्यान रखा है और बहुत cricket को यहाँ से एक अलग पहचान मिली है और हर साल ये चेंज करते रहते हैं। वैसे World Cup पहले तीन जब खेले तो तीसरा World Cup यहाँ हुआ था, तो एक एक साल पहले लोग प्लान करते थे क्या होना है और कैसे होना है।
कपिल जी, आपके दिल पर ये तस्वीर छपी हुई है लॉर्ड्स ऑफ 83 जो टीम जीती थी, इसी दिल पर हाथ रख के कहिए कि क्या आपने सोचा था कि वाकई में Kapil Dev के हाथ पे ये प्रूडेंशियल कप हो?
जी बिल्कुल नहीं सोचा था। हम इसके बारे में काफ़ी चर्चा भी कर चुके हैं कि आ, हमने कभी ऐसा नहीं सोचा था। कहीं ना कहीं टूर्नामेंट के बीच में हमें ऐसा लगा कि हमारी टीम में वो सब चीज़ें हैं जो एक टीम में होनी चाहिए। तो माध्यम आधे रास्ते पहुंच के हमें लगा कि हम जीत सकते हैं। उस समय टीम का रुख बदल गया और उनका स्टाइल बदल गया। उसके बाद मुझे नहीं लगा कि मुझे कैप्टनसी करने की ज़रूरत है, क्योंकि सभी अपने आप में कैप्टन थे।
कपिल जी, टॉस हुआ सुबह, जाहिर तौर पर उस दिन तो खिलाड़ियों पर दबाव होगा, आप सारी दुनिया उम्मीद कर रही थी कि जीतेंगे, वो सुबह कैसी थी आपके लिए, आपकी टीम के लिए?
अ, मैं मैं ये कहूँगा कि हमारे पे दबाव बहुत कम था, क्योंकि दबाव वेस्ट इंडीज़ पे ही हो सकता है, लेकिन क्योंकि किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया था, हम आए और हम शुरू से आखिर तक यही बोल रहे थे, हम फाइनल में पहुंचकर हमारी जीत है, चाहे हारे या जीते, गेम इस तरह होना चाहिए कि लोग कहें कि ये टीम यकीनन दावेदार थी फाइनल में आने के लिए।
जी। क्लाइव लॉयड और आप जब टॉस के लिए यहाँ आए होंगे, उस वक्त टॉस आप हार गए, अगर आप जीतते तो क्या करते, कुछ अलग करते?
जी, जीतता तो यकीनन बॉलिंग करता क्योंकि इतना बड़ा बड़ा घास था और अभी तक है कि दस मिनट हम चर्चा यही करते रहे पिच देखने के बाद कि क्यों इन्होंने इतना ज़्यादा घास रखा है या इतनी क्यों ग्रीन विकेट बनाई है जिसमें one day cricket known to be batsman के लिए होती है, ज़्यादा रन होने चाहिए।
जी।
लेकिन कहीं ना कहीं उसमें हमारी जीत थी। शायद उस समय हमें बहुत गुस्सा भी आ रहा था, अजीब भी लग रहा था, क्रिटिसाइज़ भी कर रहे थे। जैसे जैसे समय बीतता जा रहा है वैसे वैसे ऐसा लगता है कि शायद वही हमारे लिए ही पिच बनी थी।
कपिल जी, आपने जब जाकर अपनी टीम को बताया कि पहले बैटिंग, आपने कहा कि घास भी थी, सुनील गावस्कर, श्रीकांत जब ड्रेसिंग रूम, उस ड्रेसिंग रूम से बाहर निकले होंगे, क्या कहा आपने उनको?
कुछ ज़्यादा नहीं कहा, उस समय कहने की ज़रूरत नहीं है। आप ज़्यादा से ज़्यादा गुड लक बोलते हो, वो भी कोशिश करते हैं कि कुछ ना बोला जाए क्योंकि बैट्समैन अपनी कॉन्सन्ट्रेशन बढ़ा रहा होता है। लेकिन कहीं ना कहीं मन में ये था कि एक एक दर्द था कि पिच थोड़ा सा फास्ट बॉलर को ज़्यादा हेल्पफुल है। लेकिन कुछ कहने की ज़रूरत नहीं उस समय पड़ी क्योंकि कोशिश यही थी कि मैच अच्छा होना चाहिए और दिल से इतना खेलो कि लोग हमें इस मैच के बारे में पहचानें।
Malcolm Marshall, Andy Roberts, Joel Garner, Michael Holding, ये चार तेज गेंदबाज थे और जब भारत की पारी लड़खड़ाई तो लोगों ने यही सोचा होगा कि ये अर्ली लंच है और शायद बहुत जल्द मैच भी खत्म हो जाएगा।
जी बिल्कुल सही है, एक सौ तिरासी रन कोई ज़्यादा रन नहीं है, बहुत छोटा सा आ, स्कोर होता है वनडे क्रिकेट के लिए, वो भी 60 ओवर में उस समय होता था। तो मुझे यकीन है कि आ, हमारी टीम के भी हौसले थोड़े से हिले थे, लेकिन जब हमें समय मिला हमने बातचीत की और हमें बार-बार एक ही लग रहा था कि वेस्ट इंडीज़ को हराने के लिए सबसे बड़ी चीज़ होगी कि उनके ऊपर प्रेशर बनाया जाए, अगर हमें ब्रेकअप मिल जाए तो बहुत खूब होगा।
एक सौ तिरासी रन बहुत ज़्यादा नहीं थे, आप खुद मान रहे हैं। वेस्ट इंडीज़ के पास बल्लेबाज भी बहुत थे। ये भी बहुत मशहूर आप कहानी है कि आपने कहा चलो जवानों चलो, और सुनील गावस्कर ने कहा नहीं ये जवान नहीं, ये अफसर हो गए। लेकिन वाकई में उस वक्त ड्रेसिंग रूम में क्या परेशानी थी, टेंशन थी, या फिर माहौल ये था चलिए मैच तो खत्म होने वाला है?
नहीं, ऐसा नहीं है कि काफ़ी टेंशन थी क्योंकि कोई भी हारना नहीं चाहता आकर इस जगह पर और जहाँ पर आप फाइनल में पहुँचते हो तो यही होता है कि अब कुछ भी हो जाए, चाहे खून बहाना पड़े, जीत हमारी होनी चाहिए। मैं ये बताना चाहता हूँ, अगर कैमरा वाले देखें, इधर पासेस मिले थे वो उस एरिया पे हमारे फैमिलीज और फ्रेंड को, और मुझे अभी तक याद है कि यहाँ पर हमारी वाइफ बैठी थी जो मैच ख़त्म होने से पहले चली गई, जब विवियन रिचर्ड और ने रन बनाने शुरू किए तो कहीं ना कहीं उनको इतना गुस्सा आया कि हम नहीं जीत सकते, वो भी ग्राउंड छोड़ के चले गए थे। तो बहुत से ऐसे लोग थे कि जब विवियन रिचर्ड ने रन बनाने शुरू किए तो मन ही मन में सोचा कि अभी मैटर ऑफ टाइम कि अभी मैच ख़त्म हो जाएगा।
जी। चलिए, पेविलियन आप बार बार देख रहे हैं और ये पेविलियन 25 साल पहले भी आपने देखा होगा। आप में से जो जो उस World Cup को याद करते हैं, नहीं तो हर रोज हर शाम वो पेविलियन आपको बार बार टीवी पर दिखाया जाता है, क्योंकि Kapil Dev ने वहीं प्रूडेंशियल कप लिया था जब भारत World Cup जीता था। लेकिन सिर्फ एक सौ तिरासी रन बोर्ड पर थे। गॉर्डन ग्रीनिज और डेस्मंड हेन्स जब मैदान पर आए तो ये लगा कि शायद वेस्ट इंडीज 25-30 ओवर में ही इतने रन बना देगा और जल्दी ये मैच खत्म होगा। लेकिन कपिल जी, अगर शेन वॉर्न की उस गेंद को, माइक गैटिंग को जिस तरह उन्होंने बोल्ड किया था, बॉल ऑफ द सेंचुरी कहा जाता था। भारतीय क्रिकेट इतिहास में दो गेंदों की हम बात करेंगे जो शायद सबसे कीमती दो गेंदें थी, उनमें से एक थी बलविंदर संधू की वो गेंद। लॉर्ड्स में आपने बताया कि थोड़ा सा स्लोप होता है, गॉर्डन ग्रीनिज किस तरह चकमा खाए?
जी, अभी तक हमें नहीं मालूम क्यों। आई थिंक हमें पूरा क्रेडिट देना चाहिए बलविंदर सिंह संधू का कि वो नहीं समझ पाए। शायद आ, आ, कुछ बहुत से कम प्लेयर ऐसे होंगे जिनकी एबिलिटी इतनी होगी कि डाउन द हिल ऐसे जा रही है, उसके अगेंस्ट द बॉल लाना जिसमें बहुत ही कठिन है। और मैं ये कहूँगा, मेरे मानने में अगर क्रिकेट की बात करें, वो अगर हम मुझे पाँच चंद बॉलें ऐसे ज़िंदगी की ढूंढनी है जो हम कह सकते हैं कि इंडियन क्रिकेट का नक्शा बदला है, तो उनमें से एक बलविंदर सिंह संधू की ज़रूर होगी।
गॉर्डन ग्रीनिज तो सिर्फ एक ही बल्लेबाज से जो आउट हुए, उसके बाद डेस्मंड हेन्स और विवियन रिचर्ड्स के बीच साझेदारी बढ़ती गई और मदन लाल जी की एक तरह से काफी पिटाई भी हो रही थी। तीन तीन चौके विवियन रिचर्ड्स ने एक ही ओवर में मारे। उस वक्त कपिल जी क्या हुआ, क्यों आपने उनको और ओवर करवाए?
नहीं, उनकी पिटाई नहीं, मेरी भी हुई थोड़ी बहुत पिटाई। और जब विवियन रिचर्ड मारते हैं तो सबकी पिटाई हो सकती है और की भी है उन्होंने दुनिया में। शायद दो बाउंड्री मुझे मारी, दो आ, मदन को मारी, और मैंने मदन से बोला उस ओवर में तीसरी बाउंड्री के बाद, ऐसे नेक्स्ट ओवर मदन जी मदीपा थोड़ा ब्रेक ले लो, दूसरे को कराते हैं। तो मदन, मैंने नहीं बॉल दी, मदन जी ने मुझसे बॉल खोस ली और बोला कि आ, मैंने बहुत बार पहले भी इनको आउट किया, तो मुझे एक बार और दे दे। पंजाबी में बोला, आ, जैसे उनका मैनरिज्म है कि छोड़ दे बॉल, मुझे दे दे, मैं नहीं छोड़ूंगा इसको। जब एक बॉलर इतनी जोश में कहता है तो कहीं ना कहीं कैप्टन का मन होता है कि अगर इतना कॉन्फिडेंस है इनको मिलनी चाहिए। तो मैंने कहा ठीक है मदीपा, अगर आप इतना कह रहे हैं तो आप करो एक और ओवर, और उसी ओवर में विवियन रिचर्ड आउट हो गया।
लेकिन लेकिन विवियन रिचर्ड्स आउट कैसे हुए, आप उस पर तो नजर डाल ही रहे हैं, लेकिन आपको अब कपिल जी बताते हैं खुद यहां पर आकर कि किस एंड से वो कहां भागे थे और किस तरह वो कैच लपका गया। कपिल जी कुछ बताएंगे उस कैच के बारे में?
<laughs> जी बिल्कुल, अगर उधर देखें जहां पर अभी वो है
कवर्स।
कवर्स पड़े हुए हैं, वहाँ पर बॉल हिट किया और मैं खड़ा था इस ग्रीन सा जो कवर पड़े हुए हैं यहाँ से लेके और इस पाइप के करीब आके मैंने कैच पकड़ा। तो इस तरफ वापस दौड़ रहे थे, अगेन अप द हिल बन जाता है और कहीं ना कहीं वो ज़िंदगी का लम्हा हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है और शायद मैं ये कहूँगा कि वो मदन की बॉल भी हम ज़िंदगी में कभी नहीं भूल सकते। शायद मैं नहीं, पूरा वेस्ट इंडीज़ नहीं भूल सकता, पूरा हिंदुस्तान नहीं भूल सकता। अगर अगर cricket world cup हमने जीता है <clears throat> तो वो मदन की बॉल हमेशा सर आँखों पर।
सात आठ सेकंड जो गेंद हवा में रही होगी कपिल जी, बहुत ऊपर गई होगी, मिसक्यू हिट थी, उस वक्त आप क्या सोच रहे थे? कुछ ध्यान में आ रहा था या आप यूं ही बढ़ते जा रहे थे?
देखिए, बहुत से लोगों ने ये प्रश्न पूछा है, कभी ऐसा नहीं होता जब आप खेलते हैं आपके रिफ्लेक्सेस टेक ओवर कर लेते हैं कि उसके बाद आप सोचते नहीं हो, क्योंकि सोच प्रैक्टिस में होती है और जब मैच होता है तो आपके रिफ्लेक्सेस जो सीखा होता है अप्लाई होता है। तो मैंने, मुझे नहीं याद कि मैंने कुछ सोचा भी, बस ये था कि बॉल ऊपर गया और किस्मत ने साथ दिया और हमने भागना शुरू किया। यशपाल मेरे पीछे से आ रहे थे और मैं चिल्ला रहा था, माइन माइन, मेरा है मेरा है। तो I think पकड़ने के बाद जो ये इस तरह के, अगर आप इसको नीचे दिखाएं, ऐसा रेलिंग नहीं थी, लोग तमाम आराम से इधर बैठे होते थे, कूद के अंदर आते थे। क्रिकेट बदलती गई है, लेकिन वेस्ट इंडियन के लोग सारे यहाँ थे, इंडियन स्पेक्टेटर यहाँ थे। तो जब कैच पकड़ा तमाम लोग मेरे ऊपर यहाँ पर कूद पड़े और मुझे कहीं ना कहीं ऐसा लगा कि ऊपर से दबा ना दें, तो मैं यहाँ से भागकर वापस मदन के पास चला गया।
जी। तो कहानी अपने क्लाइमैक्स तक पहुंच रही थी। डूजॉन और मार्शल के बीच साझेदारी चल रही थी। वेस्ट इंडीज लग रहा था कि नहीं, हार नहीं मानेगा, तीसरी बार लगातार World Cup जीतेगा। लेकिन कपिल जी, उसके बाद विकेटें ऐसी गिरी कि भारत के लिए वो जश्न की शाम हो गई।
बिल्कुल, जब डूजॉन और मार्शल बैटिंग कर रहे थे और बहुत सेंसिबल बैटिंग कर रहे थे, एकाएक कुछ समझ नहीं आ रही थी क्या किया जाए। मोहिंदर अमरनाथ को बुलाया और मोहिंदर अमरनाथ अपने वही उसी अंदाज से जैसे क्रिकेट के दुनिया में पहचाने जाते हैं कि क्या ये बॉल फेंकने जा रहे हैं या जॉगिंग कर रहे हैं, उन्होंने बड़े से बड़े बैट्समैन को डिस्टर्ब किया और शायद वो एक ऐसा मोमेंट था जब हमारी क्रिकेट का बहुत खूबसूरत था। उसी से मोहिंदर अमरनाथ, मैं कहूँगा कि उन्होंने हमें जीत दिलाई। और मैं ये बताता हूँ कि विक्रांत, इस तरह का माहौल था कि जब वो 40-50 रन बन उनकी पार्टनरशिप हुई तो हम कह रहे थे कि शांति से पेशेंस होनी चाहिए, एक्साइटेड ना हो जाओ। जब मोहिंदर ने आउट किया यहाँ पर और उसके बाद छड़ी लगी, तो मैं ये कहूँगा कि यहाँ से सारे बस एक ही चीज़ था कि कब आउट हो और ड्रेसिंग रूम की तरफ भागें, क्योंकि लोग उत्साह थे यहाँ से भागने के लिए। तो जीत मिली, बड़ी अच्छी जीत थी। यहाँ से वहाँ भागे और ऊपर ड्रेसिंग रूम में सब लोग हमारे काफ़ी बोर्ड के मेंबर थे, हमारे अपने क्रिकेटर थे, जितने चाहने वाले थे। और जब फाइनल था तो कोई किसी को रोक टोक नहीं। यहाँ पर काफ़ी इनका अपना एक तरीका है कि आप बिना जैकेट टाई के आ नहीं सकते। मुझे मालूम है कि काफ़ी लोग ऐसे थे, कहाँ से आए, कैसे आए।
ये नहीं मैं बता सकूँगा कि बहुत से ऐसे लोग हमने देखे जिन्होंने अपना ज़िंदगी का वो खूबसूरत क्षण वहाँ से देखा। हम अपनी फैमिलीज़ को सब ढूंढ रहे थे, लेकिन किसी का कोई हाल नहीं था। तभी सुनील गावस्कर ने वहाँ से मेरा हाथ उठाया, पब्लिक की तरफ इशारा किया और हमने वहाँ पर शैम्पेन खोली और वो लम्हा ज़िंदगी का
पहली चीज जो जहन में आई हो जब आखिरी विकेट गिरी माइकल होल्डिंग की, पहली चीज जो आपके जहन में आई हो?
सबसे ज़्यादा ये था कि क्या हमने कर दिया है, क्या हो गया है, क्या सच है, अपने आप को यही कह रहे थे।
क्या आपने आपको पिंच किया?
और वो खुशी इस तरह थी कि अगर आप शब्दों में नहीं बयान हो सकती, लेकिन अंदर से इतने खुश थे, शायद हमने 2-4 किलो अपना वेट वैसे ही खुशी से ही ज़्यादा बढ़ा लिया था। पर बहुत अच्छा लगा, भागे यहाँ से, कोई राइट जा रहा है, कोई लेफ़्ट जा रहा है, मालूम नहीं था क्या हो रहा है। और उसके बाद यहाँ से ख़त्म हुआ, सिर्फ 200-300 यार्ड पर हमारा होटल है। अगर मैं अपने कैमरे वाला को बुलाऊं, इधर आइए आप, इधर से
जश्न कहाँ मना था वो देख लेते हैं।
हाँ, अगर आप इधर से घुमाएंगे तो यहाँ से हम पीछे सड़क से जाते हैं पैदल जाकर। अगर आप वो बिल्डिंग देखते हैं काली सी, ये एक तो प्रेस बॉक्स बना है विक्रांत, ये अभी प्रेस बॉक्स बना है, ये बहुत नया प्रेस बॉक्स है, हमारे समय में नहीं था, हमारे समय में ये वाइट वाला भी नहीं था। पर वो होटल है, अगर आप दिखा सकते हो, ज, बीच में काले से रंग का जो है स्क्रीन के साथ, उस होटल में थे। तो यू कैन वेल इमेजिन कि 300 यार्ड पे होटल था। तो यहाँ से हम बस वहाँ कैसे पहुँचे, कितना समय लगा, 1 घंटा 2 घंटा, ये नहीं मालूम हुआ। शैम्पेन आ रही थी, बहुत लोग लेके आए, बहुत लोगों ने सेलिब्रेशन की, बट ये ग्राउंड एक ज़िंदगी का मैं कहूँगा बहुत खूबसूरत ग्राउंड।
शैंपेन आप अपने किट बैग में लेकर आए थे, ये भी कहानी सुनी हमने।
मैं बिल्कुल ले मैं बिल्कुल लेके आया था। और ये भी हमने, ए, मैं नहीं अकेला आया था, काफ़ी हमारे टीम वाले भी लेके आए थे। हमें भी एक चुपके से अपने हैंड बैग में लेके आया था, क्योंकि उम्मीद भी थी और कहीं ना कहीं वो हर प्लेयर को डर होता है अपनी ज़िंदगी में। लेकिन जब वो हुई, आधी हमने चैंपियन वेस्ट इंडीज़ के ड्रेसिंग रूम से भी उठा के ले आए।
क्लाइव लॉयड और वेस्ट इंडीज के खिलाड़ियों ने किस तरह लिया उस हार को और आपकी जीत को?
नहीं, बहुत बहुत अच्छा। नहीं, उन वो शौक थे, टोटली सेल्फ शॉक होते हैं, तो उस समय उनको समझ नहीं आ रही थी क्या हो रहा है। मुझे याद है 2-3 वेस्ट इंडीज़ के प्लेयर अपने हाथ माथे पे रख के रो भी रहे थे या अफसोस मना रहे थे। ऐसा ऐसा हमें महसूस हुआ कि हम इतने खुश थे, हमें ये भी लग रहा था कि उनको पिंच नहीं होना चाहिए। हम उनके ड्रेसिंग रूम में गए, हमने उनको मुबारकबाद दी कि you know bad luck बोला, उन्होंने हमें मुबारकबाद दी। तो ये चीज़ें क्रिकेट में होती हैं, काफ़ी तब्दीलियाँ आई हैं, लेकिन ये जो डिनर कल का है जो होगा, ये जो आज हम कर रहे हैं, ये एक बहुत अच्छी मीठी सी सुगंध, मीठा सा माहौल बना के हमारे पास आया है।
कपिल जी, जब ट्रॉफी आपके हाथ में थी कैसा लगा?
वो ट्रॉफी दे रहे थे और मैं ट्रॉफी लेने की कोशिश कर रहा था और वो मेरे से बात कर रहे थे और मैं कह रहा था जल्दी जल्दी ट्रॉफी दे दो कि मैं अपने, अपनी टीम वालों को दे पाऊँ। वो कुछ कहा उन्होंने, मेरे अभी भी जहन में नहीं है कि उन्होंने क्या कहा। मेरे को इतना मालूम है कि उन्होंने बोला वेल डन एंड मैंने कहा थैंक यू. उसके बाद उन्होंने तीन चार लाइनें और बोली और मेरा उस समय दिमाग नहीं चल रहा था, मैं सच बोलूं, और मैं चाह रहा था कि मैं कब पकड़ूं और अपनी टीम के पास जाऊं। तो वहाँ पर उन्होंने खड़े होके किया, तो वो एक बड़ी खूबसूरत जगह टाइम था। पर जब भी मैं टीवी देखता हूँ वो माहौल दिखाते हैं कि बार-बार वो कुछ कह रहे हैं मुझे, मुझे नहीं याद कि उन्होंने उस समय क्या मुझे कहा।
कपिल जी, तमाम जो भारतीय हैं, जो करोड़ों भारतीय जो उस वक्त शायद पैदा भी नहीं हुए थे, वो भी उस शाम को नहीं भुला पाते हैं। आ, कुछ और यादें अगर दर्शकों को आप बताना चाहिए, आप नाचते हैं, आपने कुछ नाच गाना किया उस वक्त?
नहीं, आई थिंक मेरा नाच गाना क्रिकेट ग्राउंड में ही रहता था, बट हर एक अलग अलग है।
डांस डांस किया?
हमारे यशपाल जी हैं, वो बहुत नाचने वाले थे, और मदन पाजी बहुत हैं। जिन सुनील गावस्कर भी इतना नाचते नहीं है, बट उनका सेंस ऑफ ह्यूमर बहुत अच्छा है।
सुनील गावस्कर?
वो अपना सेंस ऑफ ह्यूमर रखते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं ये कह सकते हैं संदीप पाटिल वो काफ़ी हैं, और वो सब इतने खुश थे कि उनमें कुछ कहने की ज़रूरत ही नहीं थी कि जब आपकी खुशी होती है तो सब चीज़ें बहुत खूबसूरत लगती हैं।
कपिल जी, हम अपने दर्शकों की तरफ से और तमाम भारतीय जो लोग हैं उनकी तरफ से आपको मुबारकबाद भी देते हैं और आपका शुक्रिया भी करते हैं क्योंकि आपने वक्त निकाला और उसी मैदान पर वापस आए जिस मैदान ने भारतीय क्रिकेट को शायद सबसे बड़ा गिफ्ट दिया है। बहुत बहुत मुबारक आपको और बहुत बहुत शुक्रिया।
जी, अभी मैं एक बात और कहना चाहता हूँ कि ये ग्राउंड बहुत अहम है हमारे लिए। हमने यहाँ पर टेस्ट सीरीज़ जब इंग्लैंड के अगेंस्ट जीती थी, हमने पहला टेस्ट भी यहाँ जीता था 86 में, और चेतन शर्मा ने 10 विकेट लिए थे।
86
वो भी बहुत खूबसूरत याद है। कभी हम उसके बारे में चर्चा करेंगे तो मैं ये आपको याद दिलाऊंगा कि यहाँ पर वैसा ही माहौल एक बार और भी हुआ था।
जी। चलिए कपिल जी, पहले तो बहुत बहुत मुबारक, 25वीं सालगिरह, और हम सब उम्मीद यही करते हैं कि जब 50वीं सालगिरह उस जीत की होगी, भारत और भी वर्ल्ड कप जीत चुका होगा, लेकिन 50वीं सालगिरह भी हम यहीं पर इसी तरह मनाएंगे। बहुत बहुत शुक्रिया।
उम्मीद करते हैं कि हम खड़े हो पाए।
चलिए, तो ये था हमारा खास कार्यक्रम लॉर्ड्स के मैदान से, लेकिन इस जीत से जुड़ी और यादें हम आप तक वक्त वक्त लेकर आते रहेंगे। फिलहाल बहुत बहुत शुक्रिया।